चार जून को खरीदेंगे तो शायद उतना प्रॉफिट ना आए। एफ I यहाँ पर सेलिंग कर रहे हैं, लेकिन डी I I's की बाइंग भी बहुत ज्यादा हो रही है।
हम्म।
अगर मोदी जी की गवर्नमेंट कंटिन्यू करती है तो एक बड़ा अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। कुछ स्टॉक न्यूज के बेसिस पे चलते हैं, कुछ फंडामेंटल के बेसिस पे चलते हैं, कुछ उसी की हवा में चलते हैं।
Hi, this is Bhavna and you are watching GoodReturns. देखिए, पूरे देश में कहीं पर भी हलचल होती है तो शेयर मार्केट पर अच्छा खासा इम्पैक्ट देखने को पड़ता है सीधे तौर पर। चाहे पूरी दुनिया में कहीं पर वॉर की कंडीशन हो या फिर महंगाई बढ़ गई हो, बेरोजगारी के आंकड़े सामने आए हो या फिर देश में कोई भी डेवलपमेंट हुआ है, तो सीधे तौर पर शेयर मार्केट पर हमें असर देखने को पड़ता है। और अभी देश में लोकसभा इलेक्शंस चल रहे हैं, चार फेजेस की वोटिंग हो चुकी है और अभी तीन फेजेस की वोटिंग होना बाकी है। चार जून को रिजल्ट्स आएंगे, लेकिन उससे पहले अगर हम मई की बात करें तो मई में शेयर मार्केट में वॉलेटिलिटी देखने को मिली है। तो क्या कुछ असर पड़ रहा है शेयर मार्केट पर इलेक्शंस का, और क्या निवेशकों को ध्यान रखना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, अपना पोर्टफोलियो कैसा रखना चाहिए इस वक्त, वो हम सब डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ senior market analyst doctor Ravi Singh ji जुड़ रहे हैं, जो हमें डिटेल में बताएंगे कि शेयर मार्केट पर क्या कुछ इम्पैक्ट पड़ रहा है इलेक्शन का। Hello sir, hello, thank you for joining us. Uh, सबसे पहले बहुत बेसिक सी बात करेंगे कि मई में काफ़ी वॉलेटिलिटी मार्केट में देखने को मिली है, इसके पीछे रीज़न क्या हम स्पेसिफिक तौर पर लोकसभा इलेक्शंस को मान सकते हैं या इसके पीछे हम चाइना वाला एंगल डाल के कि एफ I I's जो हैं वो पैसा निकाल के चाइना में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो क्या स्पेसिफिक रीज़न हो सकता है इन दिनों मार्केट की गिरावट के पीछे, वॉलेटिलिटी के पीछे?
देखिए, वॉलेटिलिटी, उतार और चढ़ाव, पहले तो वॉलेटिलिटी का मतलब समझ ले लोग, क्योंकि वॉलेटिलिटी का मतलब है कि उतार और चढ़ाव में अचानक से वृद्धि आ गई है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, राइट,
पहले बहुत छोटे एंगल पे यानी कि मार्केट की जो मूवमेंट होती थी वो थोड़ी सीमित दायरे पे होती थी, लेकिन अब वो दायरा कहीं ना कहीं से बढ़ा है।
बिल्कुल। हम्म।
और उसके पीछे की साफ-साफ एक वजह आपने बिल्कुल कहा कि इलेक्शन का है, जिस तरीके से लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है, कभी किसी एक पार्टी के लिए अच्छा होता है, किसी एक पार्टी के लिए बुरा होता है, तो इसकी वजह से भी इलेक्शन में अनसर्टेनिटी की वजह से भी यहाँ पर वॉलेटिलिटी बढ़ी है।
हम्म। राइट,
लेकिन इसके पीछे इसके अलावा कम से कम तीन और वजह है।
राइट,
चाइना का तो है ही कि एफ I I's यहाँ पर सेलिंग कर रहे हैं, लेकिन डी I I's की बाइंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है।
हम्म, हम्म, राइट,
दूसरी तरफ अगर आ जाते हैं तो आपको एक क्लियर यहाँ पर अंदाजा ये भी लगेगा कि जो अभी जियोपॉलिटिकल टेंशन है उसमें भी कोई बहुत बड़ा सोल्यूशन नहीं मिला है।
हम्म, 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 हम्म,
दूसरी तरफ अगर देखते हैं तो यूएस का जो अभी डेटा आ रहा है निकल करके, चाहे वो जॉबलेस क्लेम डेटा हो, चाहे वो उनका होम डेटा हो, वो कहीं ना कहीं से अनसर्टेन होता जा रहा है और इसी वजह से यूएस का मार्केट भी बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा। तो कहीं ना कहीं से करेंसी में फ्लक्चुएशन बढ़ गया, बॉन्ड की यील्ड में वहां पर इंपैक्ट आ रहा है।
हम्म, हम्म, राइट।
तो ये कई वजह हैं जो एक साथ इलेक्शन के टाइम पे हो रही हैं, जिसकी वजह से आपको ये वॉलेटिलिटी या फिर ये उतार और चढ़ाव देखने को मिल रहा है।
जो ये वोटिंग परसेंटेज है, अगर हम चार फेजेस का देखें, वो 2019 के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम रहा है। उस टाइम पे 79 के आसपास था, इस बार 66 के अराउंड रहा है चार फेजेस का। तो क्या इसको भी आप रीजन मानते हैं स्टॉक मार्केट की वॉलेटिलिटी के पीछे कि ये भी इम्पैक्ट डाल सकती है?
बिल्कुल, देखिए सबकी नजरें तो इस समय इलेक्शन पे ही हैं कि कौन पार्टी आएगी, कैसा होगा, मिक्स तो नहीं होगा।
इलेक्शंस पे हैं।
और जब देखिए क्यों आपको ये वोलेटिलिटी देखने को मिल रही है, मैं किसी से बात कर रहा था और उनकी बात कहीं ना कहीं से बड़ी ठीक सी लगी, क्योंकि जब आंकड़ों को खंगालें, जैसे इस समय देखिए BJP का जो वोटर है, एक बार को BJP की बात करें, अगर BJP के वोटर की बात करें तो थोड़ा सा जो अभी गर्मी का माहौल चल रहा है उसमें लोग कम निकल रहे हैं और उनको लोगों को कहीं ना कहीं से लग रहा है कि BJP तो आ ही रही है और इसी वजह से शायद वोटिंग परसेंटेज कम हुआ।
हम्म। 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 आई रही है। हम्म।
अब उस वोटिंग परसेंटेज अगर एक जरूरत मात्रा से कम हो जाता है तो वो BJP के लिए ही रेड साइन दिखाना शुरू कर देता है।
राइट।
और अगर इसी चीज को आप दूसरी तरफ देखें तो जो अभी तक आंकड़े आए हैं उसमें कहीं ना कहीं से ये अनसर्टेनिटी ही Stock Market को कहीं ना कहीं से मेरी समझ से बार-बार उतार और चढ़ाव की में मदद कर रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये अनसर्टेनिटी, ये जो वोटिंग का परसेंटेज है, ये पूरा का पूरा इंपैक्ट कर रहा है।
यहाँ से ना मुझे अमित शाह की स्टेटमेंट याद आ रही है जो उन्होंने रिसेंटली दी थी। He said कि जो भी अभी मार्केट में उठापटक चल रही है इसके पीछे इलेक्शन को इससे जोड़कर ना देखा जाए। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि चार जून से पहले आप खरीदारी कर लीजिए क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा हाई जाने वाली है। तो इस स्टेटमेंट पर आपके आपका क्या टेक है?
देखिए 4 जून को खरीदेंगे तो शायद उतना प्रॉफिट ना आए, लेकिन अगर आज से आप अपनी प्लानिंग करेंगे तो मैं ज़रूर श्योर हूं कि आपको प्रॉफिट ज़रूर आएगा।
हाँ, आज से। हाँ।
और उसका एक पीछे की वजह भी है, क्योंकि फंडामेंटल डेवलपमेंट काफ़ी अलग दिखाई दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अभी जहां तक एफ आई आईज ने अभी तक करंट डेटा को अगर देखें तो उनका जो सेलिंग जो प्रेशर था वो अब कम होता जा रहा है, यानी कि अब उनको भी कहीं ना कहीं से यह अनसर्टेनिटी जो है वो कम लग रही है और ये क्लियर कट लग रहा है कि नहीं मार्केट तो भागेगा। और मार्केट अगर गवर्नमेंट सेम गवर्नमेंट कंटिन्यू करती है तो आपको ये क्लियर अंदाजा लग जाता है कि कौन चलेगा और कौन नहीं चलेगा।
हाँ हाँ हाँ।
इसीलिए शायद मेरे ख्याल से यहाँ पर मास बाइंग आपको अब देखने की शुरू मिल रही है। और रिटेलर का पार्टिसिपेशन जब से आप, आप पिछले एक दो सालों से अगर आप देखें तो रिटेलर का पार्टिसिपेशन इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि अब एफ आई आईज की सेलिंग का उतना इंपैक्ट नहीं होता।
राइट।
फंड हाउसेस बहुत बाय करते हैं।
राइट।
इनफैक्ट एक जो यहाँ पर डी कंट्रोल वे में दिखाई दे रहा है वो है आरबीआई।
हम्म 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 हम्म।
देखिए शक्तिकांता दास जी का दो टेन्योर हो चुका है, तीसरा टेन्योर कोई करता नहीं है या फिर वो चांसेस नहीं होते, और इस समय गवर्नमेंट उनके रेगुलेशन पे नहीं आ रही है।
राइट। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
तो कहीं ना कहीं से जो मुझे एक निगेटिव दिखाई दे रहा है वो यही दिखाई दे रहा है कि कहीं पूरा का पूरा जो आरबीआई है वो क्लीन अप में लगा हुआ है और उस क्लीन अप के चक्कर में कई ऐसे स्टेटमेंट आ जा रहे हैं जो मार्केट को अच्छे नहीं लग रहे हैं और इसी वजह से मार्केट में वो सेल ऑफ देखने को मिल रहा है।
हाँ हाँ। हाँ।
तो कहीं जो आप अगर कंप्लीट रीजंस को देखेंगे तो उसमें यह भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है।
हाँ। बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, राइट। देखिए चार जून को इलेक्शंस का रिजल्ट आने वाला है, ऐसे में दो सिचुएशन हो सकती है। BJP या तो बहुमत से जीत जाएगी या फिर जो इंडिया अलायंसेज है वो अपनी सरकार बना लेंगे। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, वन बाय वन अगर हम समझने की कोशिश करें दोनों ही सिचुएशंस में मार्केट कैसे रिएक्ट करेगी?
देखिए, अगर एक दोनों दोनों सिनेरियो मैं ले रहा हूँ तो एग्जाम्पल आपका पहला लेते हैं कि अगर मोदी गवर्नमेंट बन जाती है तो मार्केट का क्या होगा।
हाँ, हाँ। बन जाती है। हम्म।
देखिए, अगर मोदी जी की गवर्नमेंट कंटिन्यू करती है तो एक बड़ा अप ट्रेंड देखने को मिलेगा और बड़ा अप ट्रेंड जो होगा वो मैं ये समझता हूँ कि कम से कम 10% के आसपास तक का रैली यहाँ पर दिखाई देगा, जो कि सिंगल डे का होगा, यानी 5-7% तो इमीडिएट बेसिस पे होगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आज से देखेंगे तो आपको 16-18% की रैली दिखाई देगी।
राइट।
अब अगर इस सिनेरियो को सेम उल्टा कर देते हैं, मिक्स सरकार आती है, तो आपको सिर्फ फंडामेंटल वाले स्टॉक्स ही बचते हुए नजर आएंगे, अदरवाइज एक सेल ऑफ उतना ही उल्टा दिखाई देगा और जिसमें कि मार्केट 5 से 7% तक नीचे खुल सकती है।
हम्म। हम्म।
तो ये सिनेरियो यहाँ पर क्लियर कट दिखाई देता है और मुझे ऐसा लगता है कि इसीलिए शायद ज़्यादातर जब भी मोदी जी की बात होती है या उनके जीतने की संभावनाएं बढ़ती हैं, मार्केट खुश हो जाता है और हरे रंग को लहराने लगता है, और जैसे ही थोड़ा सा अनसर्टेनिटी होती है वो वापस से दुखी होता है और रेड कलर को जो है वो लहराने लगता है।
राइट। राइट। हाँ, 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 हाँ।
तो कहीं ना कहीं से अनसर्टेनिटी थोड़ी ज़्यादा है।
राइट। शेयर मार्केट में क्या कुछ इम्पैक्ट पड़ता है एक स्टेबल गवर्नमेंट का? जब एक गवर्नमेंट स्टेबल रहती है तो शेयर मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करती है, शेयर मार्केट क्या चाहती है इन टर्म्स ऑफ गवर्नमेंट?
देखिए, एक आम आदमी क्या चाहता है, ये सबसे बड़ा सवाल है। अगर स्टेबल गवर्नमेंट होगी, उसकी पॉलिसीज स्टेबल होंगी, वो पॉलिसी जो है वो आम आदमी से जुड़ी हुई होगी।
राइट।
10 साल तक मोदी जी की गवर्नमेंट रहने के बाद आपने स्टॉक मार्केट में 54% तक की रैली देख ली।
राइट।
मैं एक कंपैरिजन अगर मिड कैप स्मॉल कैप की करूं तो एक साल में मिड कैप और स्मॉल कैप ने 55% से 45% की रैली दिखाई।
हम्म।
नॉर्मल निफ्टी जैसे इंडेक्स ने यहां पर आपको 18% से ऊपर सरप्राइज किया।
हम्म।
तो यानी स्टेबल गवर्नमेंट का मतलब है इकोनॉमी का पहिया अच्छे से चलते रहना और पॉलिसीज के डिसीजंस आपको समय समय पर आते रहते हैं।
अच्छे से चल रहा है। राइट।
अगर अनस्टेबल गवर्नमेंट होगी तो अनसर्टेनिटी बढ़ेगी और हमारे सामने एग्जाम्पल है यूरोजोन को आप देख लीजिए जो एक टाइम पर लीड करता था, आज उनकी सिचुएशन क्या है।
राइट।
अब हम पाकिस्तान की तो चर्चा ही ना करें, वो ज़्यादा अच्छा है।
<laughs> एग्जैक्टली।
दूसरी तरफ अगर यूएस में भी देखें तो सेम सिचुएशन कुछ ऐसी ही इलेक्शंस की वजह से पिछले जो 10 सालों में यूएस पीछे हुआ है वो अपनी पॉलिसीज की वजह से पीछे हो रहा है और कहीं ना कहीं से वहां पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उतनी स्ट्रांग नहीं है, लीडरशिप उतनी स्ट्रांग नहीं आए हैं, जिसकी वजह से ये मार्केट में इंपैक्ट है।
वजह से हुआ है। तो अभी आपको क्या लगता है जो ये वॉलेटिलिटी है रिजल्ट्स आने के बाद भी कब तक जारी रह सकती है, या फिर उसके बाद थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ जाएगी, वॉलेटिलिटी नहीं रहेगी?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि स्टार्टिंग के 3 मंथ आपको मार्केट में एक अपवर्ड ट्रेंड काफी स्ट्रांग दिखाई देगा और बजट के आने के बाद, यानी कि जब नई गवर्नमेंट बनेगी, बजट आ जाएगा, उस टाइम के बाद जो ऐसा होता है ना कि जब आंधी चलती है तो कुछ चीजें आपको फोर्सली उड़ती हुई दिखाई देती हैं और कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बिना फोर्स के उड़ती हुई दिखाई देती हैं।
राइट। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
Stock market में भी सेम ऐसा ही होता है। कुछ स्टॉक न्यूज के बेसिस पे चलते हैं, कुछ फंडामेंटल के बेसिस पे चलते हैं, कुछ उसी की हवा में चलते हैं। तो यहाँ पर जो हवा में चल रहे थे ना, वो वापस हवा से धरातल पर आ जाएंगे।
हवा में चलते हैं। हम्म, हम्म।
तो ये सिचुएशन भी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन ये बजट के बाद आपको देखने को मिलेगा।
हाँ, हाँ, हाँ।
और मुझे लगता है कि इस चीज को जानना, पहचानना और आम आदमियों को उसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है।
अब हम थोड़ा सा सेक्टर स्पेसिफिक होके बात करते हैं। मान लीजिए एक केस BJP की गवर्नमेंट आ गई है, उसके बाद कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जिनमें तेजी आएगी और कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जिनमें गिरावट देखने को मिलेगी?
देखिए, बहुत कंट्रोवर्शियल भी है, टफ भी है अगर देखा जाए तो, <laughs> लेकिन ये ज़रूर है कि आ, अभी जो सिनेरियो दिखाई दे रहा है उसमें अगर मैं जाता हूं तो मुझे लगता है कि अगर BJP गवर्नमेंट कंटिन्यू करती है तो जिस तरीके से अभी अमित शाह जी की स्टेटमेंट देखने को मिली, क्लियर है कि पीएसयूज तो चमकेंगे और पीएसयूज चमकेंगे नहीं, बहुत चमकेंगे।
हम्म। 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 वो देख ही रहे हैं। हम्म, हम्म, हम्म।
अब कौन से सेक्टर आ जाते हैं?
हम्म।
देखिए, बैंकिंग काउंटर का पहिया सबकी उससे ही चलता है, क्योंकि चाहे आप पावर का को देखें, इंफ्रास्ट्रक्चर को देखिए, यहाँ पर एनर्जी काउंटर को देखें, जो जिस हिसाब से ईवी और खास तौर से ऑटो सेक्टर की ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है, इसका मतलब है कि इनमें बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे और जो अग्रेशन अप ट्रेंड अभी चल रहा है वो अप ट्रेंड यहाँ पर कंटिन्यू होता हुआ नजर आएगा।
राइट।
लेकिन किसको दुख होगा उसमें अगर आ जाते हैं तो मुझे लगता है कि एक रियल्टी काउंटर थोड़ा ओवरबॉट सिचुएशन में चला जाएगा। और लॉन्ग टर्म पे, मैं शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा हूं, मतलब अगर मोदी गवर्नमेंट बनती है, पांच साल तक रहती है, तो आने वाले तीन सालों तक रियल्टी काउंटर में वो दमखम नहीं दिखाई देगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में दिखाई देगा, लेकिन रियल्टी काउंटर में वो अप ट्रेंड नहीं दिखाई देगा।
हाँ, हाँ।
दूसरा आईटी काउंटर अभी जूझ रहा है, बाहर की जो मंदी है उससे भी असर आ रहा है और डोमेस्टिक लेवल पे भी वो साफ-साफ दिखाई दे रहा है, उससे भी यहाँ पर एक रुकावट देखने को मिल सकती है।
आईटी, हाँ। हम्म, हम्म। राइट। हम्म, हम्म। राइट।
तीसरा एक जो सेगमेंट जो ना तो चढ़ेगा ना तो गिरेगा, यानी जो हाँ है वही रहेंगे, उसमें आ जाते हैं तो मुझे लगता है कि एफएमसीजी के जो कंपनीज हैं उनमें बहुत ज़्यादा कुछ वॉलेटिलिटी देखने को नहीं मिलेगी।
हाँ। एफएमसीजी और फार्मा। अब इसी वाले क्वेश्चन को मैं आपसे रिवर्स करके पूछती हूँ, अगर इंडिया अलायंसेस गवर्नमेंट बनाती है, अब पता नहीं कितने चांसेस हैं कि नहीं है, बट फिर भी अगर वो लोग अपनी सरकार बनाते हैं तब कौन से सेक्टर्स में हमें तेजी देखने को मिल सकती है?
देखिए, जो जो यहाँ पर टॉप लूज, जो मैं कह रहा था कि आपको गिरता हुआ नजर आएगा, वो मुझे लगता है स्टेबल हो जाएगा, यानी कि रियल्टी थोड़ा सा रुकता हुआ सा नजर आएगा, लेकिन रियल्टी का बम काफी जो है वो बूम हो चुका है।
हाँ, राइट, हम्म, हम्म,
मुझे लगता है थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए, थोड़ा स्टॉक्स यहाँ पर अब नीचे आने चाहिए, पहला। दूसरा है कौन से सेक्टर, देखिए पावर के मैंने जिन स्टॉक्स की चर्चा करी है उनमें गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट का एक इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन वो फंडामेंटल स्ट्रक्चर पे काफी डिमांडिंग है।
हाँ। हम्म।
जैसे कि पावर की डिमांड कम नहीं होने वाली हमारी, तो पावर तो हमारी नेसेसिटी है, माइनिंग हमारी नेसेसिटी है, बैंकिंग काउंटर हमारे चलेंगे लेकिन कुछ पर्टिकुलर बैंक चलेंगे, हो सकता है प्राइवेट बैंक में ज्यादा रैली आपको देखने को मिले, लेकिन ओवरऑल जो प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देगी या कुछ वैसा अगर देखते हैं तो मुझे लगता है कि शायद यहाँ पर एक बार को एनर्जी काउंटर और जो ईवी और ऑटो सेक्टर ग्रो कर रहे हैं उनमें थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल सकती है और खास तौर से इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को काफी बड़ा झटका लग सकता है और उनमें कई कंपनीज की परफॉर्मेंस पुअर हो सकती है या फिर उनको कई चीजों से जूझना पड़ सकता है।
चलेंगे। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म।
अगर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आप लोग समझ रहे हैं इस चीज को, तो वो जो एक लग रहा था कि शायद इनको प्रोजेक्ट मिले उसकी वजह से रैली देखने को मिली, तो वो प्रोजेक्ट थोड़े से खटाई में पड़ सकते हैं और उसका एक इम्पैक्ट जो है उन कंपनी के शेयरों में देखने को मिल सकता
हाँ, हाँ। अब ये सवाल निवेशकों के लिए है कि इस वक्त निवेशकों को क्या स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, उनका पोर्टफोलियो इस वक्त कैसा होना चाहिए चुनाव से पहले और चुनाव के बाद बजट से पहले तक कैसा पोर्टफोलियो उनका होना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए?
है। देखिए, मैं एक सिंपल फार्मूला फॉलो करता हूं और जो उससे मैं आपके साथ शेयर करता हूं।
हाँ। हम्म।
मार्केट कहाँ जा रहा है मुझे नहीं पता है, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, कौन सी सरकार आएगी मुझे नहीं पता, लेकिन बेसिक डिमांड्स हमारी चलेंगी, बेसिक Stock Market रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसको अगर मैं देखता हूं तो मैं पांच सेक्टर सेलेक्ट करता हूं और पांच सेक्टर से पांच स्टॉक्स को एक एक सेक्टर से पांच स्टॉक उठाता हूं, यानी टोटल मेरे पास पांच सेक्टर हो गए और पांच एक सेक्टर से पांच स्टॉक मतलब पच्चीस स्टॉक हो गए, यानी कि आपका पोर्टफोलियो पच्चीस स्टॉक का होना चाहिए।
हम्म। राइट। हाँ। पांच स्टॉक हो पच्चीस। राइट।
पहला, चाहे आप दस पांच एक लाख रुपए लगा रहे हो और चाहे आप एक करोड़ रुपए लगा रहे हो या आप उससे बड़ा अमाउंट लगा रहे हो, ज्यादा स्टॉक रख लेंगे तो भी परेशान होंगे।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो पच्चीस स्टॉक की एक बास्केट ले लीजिए।
राइट।
अब किन को लेना है अभी हमने चर्चा करी। बैंकिंग, बिना बैंकिंग के कोई सेक्टर मूव नहीं करेगा क्योंकि उसकी जरूरत है ही है।
बिल्कुल। हाँ, हाँ।
दूसरे काउंटर की तरफ आए, हमने कहा अभी माइनिंग की, क्योंकि वो ऐसी डिमांड है जिसे कम नहीं होना, उसकी रहेगी।
माइनिंग। राइट। हम्म।
तीसरे काउंटर की तरफ आ जाएं तो हमें लगता है कि यहाँ पर जो ओवरऑल अभी जो ग्रोथ दिखाई दे रही है उसके हिसाब से पावर सेक्टर और एनर्जी सेक्टर काउंटर एक साथ दिखाई देंगे।
हाँ। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर बहुत सेफ चलना है और मार्केट में बहुत इंपैक्ट नहीं लेना तो एफ यहाँ पर फार्मा सेक्टर को जरूर यूज करें, क्योंकि फार्मा सेक्टर में भी बहुत सी कंपनियां अच्छा कर रही हैं, रिसर्च पर बहुत कंपनियों ने खर्च किया है और उसका इंपैक्ट दिखाई दे रहा है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको यहाँ पर फार्मा सेक्टर को भी जरूर लेना चाहिए।
राइट।
अब आ जाते हैं ऑटो सेक्टर, एक लास्ट सेक्टर बचता है क्योंकि चार सेक्टर मैंने बता दिए।
हाँ, चार सेक्टर हो गए हैं। हम्म।
ऑटो में यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ये कर लीजिए कि ऑटो और ऑटो ऑक्सिलरीज यानी उनके पार्ट, देखिए सौ सवा सौ करोड़ की पॉपुलेशन है, कार की बिक्री हर साल नए रिकॉर्ड बना रही है, आज भी वेटिंग चल रही है, तो फंडामेंटल डिमांड तो रहेगी।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये सेक्टर से पाँच स्टॉक दिग्गज उठाइए, कोई छोटे मोटे स्टॉक मत उठाइए, जिनका नाम नहीं सुना उनको मत करिए, इन स्टॉक्स की बास्केट बनाइए।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
मार्केट कहीं भी जाए, गवर्नमेंट कोई भी बने, ये स्टेबिलिटी आपको बरकरार रखेंगे और आपकी प्रॉफिटेबिलिटी में मदद करेंगे।
बिल्कुल। देखिए, शेयर मार्केट एक ऐसी चीज़ है ना जिसको पंडित कहा जाता है। शेयर मार्केट का मूड बता देता है क्या होगा क्या नहीं। आपको क्या लगता है इस वक्त शेयर मार्केट का मूड क्या कह रहा है, किसकी सरकार बनेगी?
देखिए, शेयर मार्केट जिस हिसाब से अपनी हँसी दिखा रहा है, अपनी तैयारी दिखा रहा है, उसके हिसाब से जो करंट गवर्नमेंट है उसको ही कंटिन्यू करना चाहिए।
और आपका क्या कुछ टेक है, आपके आपके क्या पर्सनल व्यूज हैं?
देखिए, जैसे उनका एक नारा है जो यहाँ पर मैं जरूर कहूँगा, जो उन्होंने 400 पार का एक नारा दिया है, कहीं ना कहीं से अगर 400 की बात की जाए तो थोड़ा सा एक्सट्रीम पॉजिटिव दिखाई देता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर ओवरऑल स्ट्रक्चर देखा जाए तो उतने स्ट्रांग नंबर नहीं, लेकिन पिछली बार जो नंबर आए थे उससे थोड़े बहुत नंबर अगर कम भी आते हैं तो भी वो इम्पैक्ट उतना नहीं होगा, लेकिन ये क्लियर है कि बहुमत जो है वो शायद करंट गवर्नमेंट को मिलता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। अगर 400 पार वाला जो नारा दिया गया, अभी अमित शाह ने अभी रिसेंटली भी बोला था कि 400 पार तो हमारा आएगा ही आएगा, और उन्होंने ये चार फेज की वोटिंग होने के बाद ये वाली बात कही थी, तो उस वक्त शेयर मार्केट ऐसा कुछ है कि बहुत अलग तरीके से इम्पैक्ट इम्पैक्ट कर सकता है अगर 400 पार आ जाता है तो?
देखिए, अगर 400, अब ये देखिए एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और मैं इसका थ्योरेटिकली आंसर दूँगा।
हाँ।
अगर BJP गवर्नमेंट 400 पार के पास आती है तो उसका इम्पैक्ट जो करंट मार्केट में रैली आपको दिखाई देगी, जैसे मैंने कहा कि आपको 5 से 8% और 10% की रैली दिखाई दे सकती है, वो रैली तो आपकी 5% के बजाय आप उसको डेढ़ दो परसेंट बढ़ा सकते हैं, लेकिन कुछ स्टॉक स्पेसिफिक अगर देखते हैं तो उनकी रैली का टेन्योर और बढ़ जाएगा, ये इंपैक्ट होगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। और बढ़ जाएगा, राइट. Thank you so much sir, thank you for joining us. So ये कुछ बातें हैं जो निवेशकों को इस वक्त ध्यान रखनी चाहिए। और अभी आपको रवि सिंह जी ने बताया है कि जब 4 जून को रिजल्ट आएगा, दोनों कंडीशन, चाहे वो BJP की गवर्नमेंट बने या फिर वो इंडिया अलायंसेस बने, कोई भी सरकार जब बनती है तो किस तरीके से मार्केट रिएक्ट करेगा वो हमने डिटेल में समझ लिया है। आई होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप फेसबुक पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।